सो दोस्तों, अगर आपका दोस्तों bank account State Bank of India में दोस्तों अकाउंट है तो आप दोस्तों अगर आपने अकाउंट बना लिया है और आप दोस्तों चाह रहे हैं yono SBI के अंदर रजिस्ट्रेशन करना और रजिस्ट्रेशन करके दोस्तों उसके अंदर जो है बैलेंस चेक करना, किसी के दोस्तों पैसा भेजना है और यहाँ पर जितना भी सर्विस होता है दोस्तों yono SBI का, तो उसका दोस्तों आप सर्विस किस तरीके से उठा सकते हैं दोस्तों 2023 में। 2222 में दोस्तों अलग प्रोसेस था, लेकिन दोस्तों 2023 आ चुका है। 2023 में दोस्तों हम yono SBI के अंदर किस तरीके से रजिस्ट्रेशन करेंगे आज के इस वीडियो में आज हम सीखने वाले हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों कि इस वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा, मैं आपको सारा प्रोसेस लाइव इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं और आपको दिखाते हैं दोस्तों yono SBI का दोस्तों हम किस तरीके से यूज़ करेंगे, कैसे दोस्तों रजिस्ट्रेशन करेंगे कंप्लीट। अगर आप सभी को वीडियो पसंद आता है दोस्तों तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के दोस्तों प्ले स्टोर में आना है और प्ले स्टोर में आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सर्च कर देना है yono SBI और दोस्तों आपको इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर डाउनलोड कर लिया है और डाउनलोड करने के बाद दोस्तों डायरेक्ट आपको क्या करना है, ओपन में क्लिक करना है। अब जैसे दोस्तों ओपन में क्लिक करोगे तो आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस निकल के आ जाएगा दोस्तों। फर्स्ट टाइम बिल्कुल वीडियो को दोस्तों जरा सा भी स्किप नहीं करना है, आपको कंप्लीट देखना है। तो यहाँ पर दोस्तों लोडिंग होकर के दोस्तों हमारे पास इस तरीके का फर्स्ट टाइम आया हुआ तो लोडिंग लेगा। एंड दोस्तों यहाँ पर प्लीज़ सेलेक्ट your proceed, आपको यहाँ पर दोस्तों पूछा जा रहा है क्या आप एसबीआई का कस्टमर आप पहले से हैं या आप न्यू कस्टमर हैं। तो दोस्तों आपको यहाँ पर दो ऑप्शंस मिलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, आप अगर न्यू होंगे तो दोस्तों तो आपको यहाँ पर जैसे कि दोस्तों जिनका अकाउंट ओपन नहीं रहता है वो नीचे वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं। अगर दोस्तों हम जैसे कि हम एसबीआई के कस्टमर है, एसबीआई में हमारा अकाउंट ओपन है, तो दोस्तों आपको न्यू में आपको क्लिक नहीं करना है, आपको जस्ट यहाँ पर ऊपर वाले में क्लिक करना है। ठीक है, हम एसबीआई के कस्टमर है। एंड दोस्तों यहाँ पर आपको अपना सिम को सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा। आपके मोबाइल नंबर पे जो भी जितना भी सिम रहेगा दिखा देगा, एक या दो। तो अगर आपका जो भी S State Bank of India में आपका जो भी सिम होगा उसके ऊपर में आपको जस्ट यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे कि अगर आपका वन में है तो आपको वन में क्लिक करना है, मोबाइल नंबर जिसमें आपका रजिस्टर्ड है। तो हमने यहाँ पर क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस तरीके का लोडिंग लेगा, please wait check in your mobile number, यानी कि दोस्तों आपका मोबाइल नंबर जो है सिस्टम चेक कर रहा है। एंड दोस्तों आने के बाद आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा, create YONO SBI internet banking. आपके सामने दोस्तों इस तरीके का फर्स्ट टाइम आ जाएगा। तो आपको यहाँ पर प्रोसीड में क्लिक करना है। आपको मैं बता दूं जैसे प्रोसीड में क्लिक करोगे तो आपके सामने दोस्तों इस तरीके का इंटरफेस आ जाता है, रजिस्ट्रेशन, और यहाँ पर दोस्तों एटीएम कार्ड एंड दोस्तों यहाँ पर आपको अकाउंट डिटेल। तो यहाँ पर दोस्तों आपको लॉगिन करने के लिए आपको यहाँ पर दो ऑप्शंस मिलेगा। जैसे कि दोस्तों अगर आप चाहते हैं यहाँ पर एटीएम कार्ड से लॉगिन करना तो एटीएम कार्ड से भी लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपके पास दोस्तों अकाउंट डिटेल है तो आप अकाउंट डिटेल से भी लॉगिन कर सकते हैं। तो रजिस्ट्रेशन करने का दोस्तों दो प्रोसेस यहाँ पर दिया गया है, एटीएम कार्ड से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और दूसरा दोस्तों तो हम यहाँ पर अकाउंट डिटेल को सिलेक्ट करेंगे। एंड दोस्तों यहाँ पर अपना अकाउंट नंबर डालेंगे दोस्तों, और यहाँ पर नीचे हम डेट ऑफ बर्थ डालेंगे। और यहाँ पर दोस्तों डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना होगा दोस्तों, देख सकते हैं। और डालने के बाद आपको जस्ट आपको प्रोसीड में क्लिक करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर अच्छे तरीके से आपको जितना भी तीन ऑप्शन में तीनों में से डाल देना है एंड आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है।
अब जैसे दोस्तों नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, आपके मोबाइल नंबर पे दोस्तों एक ओटीपी भेजा जाएगा सिक्योरिटी के लिए। ओटीपी दोस्तों यहाँ पर ऑटोमेटिक ले लेगा, आपको यहाँ पर ओटीपी डालने की ज़रूरत नहीं। उसके बाद सबमिट, सबमिट में दोस्तों जैसे क्लिक कर, कर दोगे आपके सामने दोस्तों इस तरीके का आ जाएगा रिव्यू your account detail. तो यहाँ पर दोस्तों आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ गया है। एंड दोस्तों यहाँ पर रिव्यू एंड डिटेल्स, तो आपके सामने यहाँ पर दोस्तों आपका डिटेल जो है इस तरीके का निकल के आ जाएगा। अब आने के बाद दोस्तों देख सकते हैं सेलेक्ट ट्रांजैक्शन, यहाँ पर दोस्तों आपको ट्रांजैक्शन के लिए दोस्तों यहाँ पर आपको सेलेक्ट करने के लिए बोला जा रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों आप YONO SBI का दोस्तों फुल यूज करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर नीचे फुल में आपको ट्रिक लगाना है। तो यहाँ उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट में क्लिक करना है। अब जैसे दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट में क्लिक करते हैं, आपके सामने दोस्तों एटीएम कार्ड का डिटेल यहाँ पर मांगा जाएगा। देख सकते हैं please enter six digit ATM card. तो दोस्तों आपको जो एटीएम कार्ड मिला हुआ है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से, उस एटीएम कार्ड का दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं लास्ट आपको सिक्स डिजिट यहाँ पर डाल देना है। जैसे दोस्तों यहाँ पर सिक्स डिजिट यहाँ पर डाल देते हैं, डालने के बाद आपको यहाँ पर जो है आपको यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, उसके बाद उसका पिन डाल देना है। जैसे कि दोस्तों YOno SBI का दोस्तों आपने एटीएम कार्ड जो लिया हुआ है उस एटीएम कार्ड का पिन डाल देंगे, तभी जाकर के दोस्तों फुल मैनेज कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हम क्या करेंगे, चलिए हम यहाँ पर पिन डाल देते हैं। एंड दोस्तों डालने के बाद सबमिट में क्लिक करेंगे। अब फाइनल दोस्तों यहाँ पर आ चुका है इस तरीके का दोस्तों। अब यहाँ पर registration select internet banking detail, अब यहाँ पर दोस्तों यूजर नेम और पासवर्ड एंड दोस्तों आपको रिसेंट पासवर्ड। तो यहाँ पर दोस्तों यूजर नेम में आपको यहाँ पर क्या डालना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यूजर नेम में दोस्तों जो आपको सी I F number आपको जो मिला हुआ दोस्तों आपके अपने पासबुक पर देखने को मिल जाएगा, उस दोस्तों सी I F number को आप ऊपर पर डालेंगे, यूजर नेम दोस्तों वही रह जाएगा। एंड दोस्तों आपको यहाँ पर आने के बाद आपको अपना नीचे जो है पासवर्ड आप, आपको स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाना है। पासवर्ड जो है दोस्तों आपको बिल्कुल ढीला ढाला नहीं बनाना है जिससे आपका कोई भी अकाउंट लॉगिन कर सके। तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपने सिक्योरिटी के लिए पासवर्ड बिल्कुल अच्छे तरीके से बनाना है, बेहतरीन। और यहाँ पर दोस्तों आपको अपना यूज़र नेम में सी एफ नंबर डाल देना है और डालने के बाद दोस्तों पासवर्ड में आप यहाँ पर डालेंगे, दोबारा में दोस्तों पासवर्ड को कन्फर्म करेंगे और दोस्तों कन्फर्म करने के बाद फिर से आपको यहाँ पर नीचे कन्फर्म का एक बटन मिलेगा। आप यहाँ पर दोस्तों सारा चीज़ देख सकते हैं, यहाँ पर पासवर्ड किस तरीके से बनाना है इसका दोस्तों स्टेप बाय स्टेप आपको यहाँ पर भी देखने को मिल जाएगा गाइड। आपको सारा चीज़, आपको किस कैरेक्टर में आपको पासवर्ड बनाना है, यूज़र नेम वगैरह सारा चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो ये सारा चीज़ दोस्तों आप अपने हिसाब से देख करके अच्छे तरीके से दोस्तों यूज़र नेम डाल देना, जैसे मैंने आपको बताया सी एफ नंबर। और यहाँ पर दोस्तों अगर आपको यहाँ पर सी एफ नंबर आपका यहाँ पर डाल देते हैं और आपको यहाँ पर पासवर्ड डाल करके कन्फर्म कर देना है, तो यहाँ पर चलिए मैं कन्फर्म कर देता हूँ। जैसे दोस्तों कंफर्म करते हैं आपके सामने दोस्तों इस तरीके का सक्सेसफुल का दोस्तों मैसेज आ चुका है। अब यहाँ पर दोस्तों हमारे YOno SBI के अंदर दोस्तों रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो चुका है। अब यहाँ पर दोस्तों हमारा जो है यहाँ पर आप हम डायरेक्ट इसे लॉगिन करेंगे। तो लॉगिन करने के लिए दोस्तों यहाँ पर सेट एम पिन का एक ऑप्शन मिलेगा, तो जस्ट आपको दोस्तों सेट एम पिन में आपको क्लिक करना है।
जैसे कि दोस्तों सेट एम पिन में हम क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने दोस्तों यहाँ पर सेट एम पिन में आपको क्लिक करना होगा सिंपली से। अब जैसे दोस्तों सेट एम पिन में क्लिक करते हैं आपके सामने टर्म एंड कंडीशन दोस्तों आ जाता है। इसको दोस्तों आपको एक्सेप्ट करना है एंड आपको नेक्स्ट बटन में क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सेट एम पिन का दोस्तों ऑप्शन मिल चुका है। अब यहाँ पर आपको अपना चार अंक का दोस्तों पासवर्ड यहाँ पर रखना है। इसी पासवर्ड से दोस्तों आप एसबीआई के अंदर लॉगिन हो सकते हैं दोस्तों। जैसे कि हम लोग मोबाइल का पासवर्ड रखते हैं उसी तरीके से दोस्तों इंटरनेट बैंकिंग का दोस्तों मोबाइल बैंकिंग का ये पासवर्ड हो चुका है। तो चलिए मैं डाल देता हूँ। डालने के बाद दोस्तों congratulations your has been successful fully registration, यानी कि दोस्तों हमारा रजिस्ट्रेशन जो है सक्सेसफुली दोस्तों हो चुका है। अब यहाँ पर दोस्तों हमारे सामने इस तरीके का इंटरफेस आ चुका है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको काफ़ी ऑप्शंस मिल रहा है, देख सकते हैं यहाँ पर आपको अकाउंट डिटेल का ऑप्शन मिल रहा है दोस्तों। यहाँ से आप अपना बैलेंस चेक कर सकते हैं। यहाँ से दोस्तों योनो पे आपको ऑप्शंस मिल रहा है, योनो कैश, यहाँ से दोस्तों सारा चीज़ आप मैनेज कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आप सभी को अच्छा लगा दोस्तों, तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों। अगर आपके मन में कोई सवाल होगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट।